Okay, today we will study a fourth lecture in a series of microbiology lectures that is about gram-negative coccobacilli. We have two types of uh, cocci that is gram positive and gram negative. Actually ये रिपीटिशन मैं इसलिए कर रहा हूँ कि ये चीज़ आपके दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। तो ग्राम पॉजिटिव को फर्दर हम कैटालेस पे स्ट्रेप और स्टेफ में डिवाइड करते हैं, ठीक है। और जो स्टेफ को है उधर कोगुलेस पे फिर फर्दर ऑरियस में और एपिडर्माइटिस एंड सेप्रोफेटिकस में डिवाइड करते हैं, ठीक है। और फिर इन दोनों को नोवोबायोसिन पे डिवाइड करते हैं। स्ट्रेप्टोकोकस के थ्री ग्रुप जो है वो हीमोलिसिस पे करते हैं, तो that is alpha, beta and gamma haemolytics. अच्छा, फिर Gram negative में हमारे साथ on the base of shape two types हैं। एक है डिप्लोकोकाई जो कि दो दो कोक्साई ऐसे मिले होंगे आपस में, और एक है कोको बेसिलाई जो कि थोड़े लंबे कोक्साई होंगे जस्ट लाइक बेसिलाइज या रॉड्स, ठीक है। अच्छा, इसमें हम फर्दर निजीरिया और मोराक्सेला में, और निजीरिया फिर फर्दर टू टाइप्स में होता था जिसमें हमारे साथ Neisseria gonorrhoeae and Neisseria meningitidis होता था, ठीक है। अच्छा, let's study today this important topic of coccobacilli. में हमारे साथ टॉप पे जो है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा है। Initially it was too much notorious for various infection like life-threatening epiglottitis etc. But due to its effective vaccination strategies अभी इसके इन्फेक्शन काफ़ी कम हो गए। दूसरी बात यह है कि हमेशा एच इन्फ्लुएंजा को इन्फ्लुएंजा वायरस से डिफरेंशिएट क्या करें। इन्फ्लुएंजा वायरस आपको फ्लू देगा जबकि एच इन्फ्लुएंजा आपको फ्लू नहीं दे सकता, ठीक है। तो हमें पहले से इनके ग्राम स्टेनिंग का भी पता है, शेप का भी पता है कि कोकोबैसिलाई वायरुलेंस जो है इसका आईजीए प्रोटीएज की वजह से। वंस अगेन बर्टोनेला की ग्राम स्टेन का भी पता है, शेप का कोकोबैसिलाई पता है। अच्छा, वायरुलेंस जो है इसका एक तो ये अटैचमेंट करता है जो म्यूकोजल सरफेसेस है, दूसरे ये जो टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है ये adenylate cyclase, tracheal cytotoxin and pertussis toxin. ये सिर्फ नाम याद रख के इनकी डिटेल में ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। We have diseases, so pertussis and influenza. Influenza याद रखें कि ओटाइटिस मीडिया काज करता है, कंजंक्टिवाइटिस, और विद कंजंक्टिवाइटिस ये ऑर्बिटल और प्रीसेप्टल सेलुलाइटिस भी काज करता है, ठीक है। So don't forget this one. और ब्रोंकाइटिस काज करता है, एपिग्लोटाइटिस अब पहले बहुत ज़्यादा काज करता था, अब because of vaccination ये कम हो गया है। And streptococcus pneumoniae is now one important cause. Meningitis जो है एच इन्फ्लुएंजा का, it is notorious for hearing loss, ठीक है, और it also causes pneumonia. अच्छा, बॉर्डेटेला पर्टुसिस जो है ये पर्टुसिस काज करता है और पर्टुसिस को हम हंड्रेड डे कफ भी कहते हैं। और पर्टुसिस के टू टाइप्स ऑफ सेक्वेले होते हैं, एक इसके इन्फेक्शन के सेक्वेले होते हैं और दूसरा ये sequelae of cough. Sequelae of cough इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर कफ बहुत ज़्यादा हो तो बॉडी में ब्लीड हो सकती है, माइनर हेमरेजेस हो सकते हैं, स्पेशली इनटू आईज, और आपके साथ कंजंक्टिवल या सब कंजंक्टिवल हेमरेजेस हो सकते हैं। अच्छा, इन्फेक्शन सेक्वेले जो हैं ये even can lead to long term effects of bronchiectasis, ठीक है, एंड समटाइम पर्टुसिस में भी एज लीथल इंसेफेलोपैथी काज कर सकता है and even can cause death, ठीक है। और वैक्सीनेशन इसके लिए भी अवेलेबल है, लेकिन वैक्सीनेशन की इफेक्टिवनेस इतनी ज़्यादा नहीं है इसकी जितनी इन्फ्लुएंजा के, इसलिए जो अभी साइंटिस्ट हैं वो सोच रहे हैं कि मदर को वैक्सीनेशन या कोई इंट्रापार्टम वैक्सीनेशन का कोई तरीका निकालें कि इन्फेक्शन को कंट्रोल किया जा सके। नेक्स्ट वन इज ब्रुसेला। तो ब्रुसेला के ग्राम स्टेनिंग का पता है, शेप का भी पता है जो हमने पहले पढ़ा था। अच्छा, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन इसका बहुत ज़्यादा कॉमन है, दैट इज अनपास्चराइज्ड मिल्क, ठीक है। तो अनपास्चराइज्ड मिल्क आपने कभी नहीं भूलना, एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा ये आ सकता है। और ये जो है सर्वाइव्स इन द मैक्रोफेजेस, जिस तरह निजीरिया गोनोरिया न्यूट्रोफिल्स में रहता था तो इसी तरह ये मैक्रोफेजेस में सर्वाइव करता है। और जो मैक्रोफेजेस में बग सर्वाइव करते हैं सो that form granuloma, सो इनमें ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन होती है। और इसका इंपॉर्टेंट जो फीवर पैटर्न है उसको हम अनड्यूलेटिंग फीवर कहते हैं विद आर्थ्रल्जिया। इसको आगे इंशाल्लाह जब फीवर्स पढ़ेंगे तो उसमें थोड़ा इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे कि what is undulating fever, what is Pelebstein fever, fever के डिफरेंट टाइप्स विद आर्थ्रल्जिया। लेकिन ये याद रखें कि अनपास्चराइज्ड मिल्क विद फीवर और sometime hepatosplenomegaly that is a clue to Brucella infection, brucellosis. Francisella जो टॉलरेंसेस है जिसकी वजह से टोलरीमिया काज होता है, so never forget the rabbit hunters and this poor rabbit, ठीक है। तो जो रैबिट हंटर होते हैं वो अक्सर रैबिट का स्किन, और रैबिट का स्किन जो है that is notorious for tularemia. और टोलरीमिया क्या है? It's a very rare infection but still it is common in rabbit hunters. और इनमें क्या होता है कि there skin infection, cough, lung involvement, eye involvement and there is lymphadenopathy, and इसलिए इसको समटाइम्स रैबिट फीवर भी कहते हैं। अच्छा, जो प्रीवियस स्लाइड में आ, हमने एच इन्फ्लुएंजा और बॉर्डेटेला पर्टुसिस पढ़े थे, तो इसके बारे में एक दो एक्स्ट्रा बातें मैंने ये करनी है कि आप लोगों को मैंने कहा था कि जो मीडिया है डिफरेंट बैक्टीरियाज के लिए वो हम टाइम टू टाइम साथ साथ में पढ़ेंगे। तो एच इन्फ्लुएंजा को जिस मीडिया पे कल्चर करते हैं वो है चॉकलेट एगार, ठीक है। और दूसरे जो बग्स है जिसको हम चॉकलेट पे करते हैं वो है कोक्साई जो है गोनोकोकस एंड मेनिंगोकोकस मेनिंगोकोकस ठीक है। तो गोनोकोकस और मेनिंगोकोकस को हम चॉकलेट एगार पे यूज करते हैं, लेकिन ये याद रखें कि अगर गोनोकोकस और मेनिंगोकोकस नॉन स्टीराइल साइट से हम ले लें, ठीक है, तो उसके लिए हम फिर जो मीडियम यूज़ करते हैं वो थेयर मार्टिन मीडियम यूज़ करते हैं, ठीक है। और Thayer Martin medium chocolate agar ही है, लेकिन उसमें हमने वेंकोमाइसिन, ठीक है, एक एंटीफंगल और कोलिस्टिन डाला होता है ताकि अदर बैक्टीरिया जो है जो नॉन स्टीराइल साइट को इन्फेक्ट करती हैं वो इनहिबिट हो जाए और सिर्फ जो हमारा डिजायर्ड बैक्टीरिया है वो ग्रो कर जाए, ठीक है। सो अगर आप लोगों को याद हो जब हमने यूरिनरी कल्चर लिया था गोनोकोकस में, तो उसमें हमने थेयर मार्टिन मीडियम यूज़ किया था, that is same chocolate agar medium with certain antibiotics and antifungal added. Last one है पास्चरेला। तो पास्चरेला में इतना याद रखें कि ये अक्सर बाइट ऑफ इन्फेक्टेड कैट से होता है, Pasteurella multocida. So don't forget the clue of bite cat and Pasteurella infection और specifically Pasteurella multocida. With this we come to the end of this uh, lecture and uh, इंशाल्लाह इसके बाद हम रॉड्स पे जाएंगे and first we will study gram positive rods and then gram negative rods. Thank you so much.